हम लोग श्रीमद् भागवतम के दूसरे स्कंद के पांचवें अध्याय के इकतीसवें श्लोक को देखेंगे। आप विषय समझ ही रहे हैं, सृष्टि के क्रम का वर्णन हो रहा है और सृष्टि में कारण तत्वों का वर्णन हो रहा है। कारण सृष्टि, वो इंग्रेडिएंट्स जिसके द्वारा, इंग्रेडिएंट घटक, अवयव, सब शब्दों का अर्थ आप समझते हैं, जिनके द्वारा सृष्टि, जिनको लेकर ब्रह्मा जी सृष्टि करते हैं, तो वो कारण सृष्टि हो रही है। तो आप सुन चुके हैं तामसिक, समझ रहे ना, चावल का, चावल से खिचड़ी बना रहे हैं, तो चावल की सृष्टि कैसे हुई, तो चावल कारण हो जाएगा। तो इस जगत के कारण क्या है, मतलब वस्तु जैसे बना हुआ है, तो आप देख रहे हैं तन मात्राओं से, इंद्रियों से, बुद्धि, ज्ञान, मन, महतत्व तो सृष्टि, हाँ महतत्व, उसके बाद मैं इधर जो मतलब ग्रॉस तत्व, आकाश, पंच, पंच महाभूत, देवता, ये सब की सृष्टि देख रहे हैं कि नहीं। तो आप तामसिक अहंकार की सृष्टि देख सुन चुके हैं, पंच महाभूत थे और तन्मात्राएं और हाँ सुन रहे हैं ध्यान से, तामसिक अहंकार से पंच महाभूत और पंच तन्मात्राएं हुई थी। अब आपने सात्विक अहंकार से सुना था क्या, वैकारिकान मनोजज्ञे देवा वैकारिका दश दिग्वातार का प्रचेतोश्वी वहनिंद्रोपेंद्र मित्र कहा। वैकारिकान अर्थात सात्विक अहंकार से मन और मन के देवता चंद्रमा की यज्ञ अर्थात सृष्टि हुई। देवा वैकारिक दशः, देवा मतलब जो दस प्रकार के देवता हैं वह भी इस सात्विक अहंकार से उत्पन्न हुए। दिग यानी कि दिशा, वात मानी वायु, अर्क मतलब सूर्य, प्रचेता मतलब प्रचेतागण यानी कि दक्ष के बाप <laughs> दक्ष के दस, दस पिताजी, अश्वी मतलब अश्विनी कुमार, वहनी मतलब अग्नि, इंद्र मतलब इंद्र, उपेंद्र मतलब देवता, और मित्र मतलब मित्र, मित्र का मतलब मित्र मतलब मित्र देवता, और का मतलब ब्रह्मा जी। तो दस हो गए। ये हो गई सात्विक अहंकार की सृष्टि। तो कठिनाई है यहां तक। अब हम लोग राजसिक अहंकार की बात करेंगे और देखेंगे राजसिक का काम बहुत जल्दी होता है। <laughs> तो राजसिक अहंकार का सृष्टि का श्लोक बहुत छोटा सा, वह आप, आप सुनोगे। जानबूझ करके मैंने छोटा सा श्लोक है और रोक दिया था क्योंकि इसके बाद टॉपिक चेंज हो रहा है। इसके बाद कार्य सृष्टि के बारे में होगा। इन सब वस्तुओं की सृष्टि के बाद आगे क्या क्या वस्तुएं बनी उसके बात होगी, तो उसको हम आगे देखेंगे। अभी हम लोग इसको देखते हैं, मेरे पीछे बोलिए। आप समझ रहे हैं तामसिक अहंकार से क्या उत्पन्न हुआ, अच्छा क्षमा कीजिएगा, राजसिक अहंकार से क्या उत्पन्न हुआ, तेजस कहा जाता है, तो उसको आज हम सुनने वाले हैं। क्या सुनने वाले हैं? राजसिक अहंकार से क्या क्या वस्तुएं आई, ये हम सुनने वाले हैं। तीन बार बोलने से याद आ जाता है। राजसिक अहंकार से क्या सृष्टि हुई, ये हम सुनने वाले हैं। राजसिक अहंकार से क्या सृष्टि हुई, ये हम सुनने वाले हैं।
यस। तेजसा तु विकुर्वाणात् इंद्रियाणि दशा भवन्।
तेजसा तु विकुर्वाणाद् इन्द्रियाणि दशा भवन्।
ज्ञानशक्तिः क्रियाशक्तिर्बुद्धिः प्राणश्च तेजसौ।
ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति बुद्धिप्राणश्च तेजसौ।
श्रोत्रं त्वग्घ्राणदृग्जिह्वा वाग्दोर्मेढाङ्घ्रिपायवः।
श्रोत्रं त्वग्घ्राणदिग्जिह्वा वाग्दोर्मेधाङ्घ्रिपायव।
तेजसा तु विकुर्वाणात् इंद्रियाणि दशा भवन्।
तेजसा तु विकुर्वाणात् इन्द्रियाणि दशा भवन्।
ज्ञानशक्तिः क्रियाशक्तिर्बुद्धिः प्राणश्च तेजसौ।
ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति बुद्धि प्राणश्च तेजसौ।
श्रोत्रं त्वग्घ्राणदृग्जिह्वा वाग्दोर्मेढाङ्घ्रिपायवः।
श्रोत्रं त्वग्घ्राणदृग्जिह्वा वाग्दोर्मेधाङ्घ्रिपायव।
तेजसा तु विकुर्वाणात् इंद्रियाणि दशा भवन्।
तेजसा तु विकुर्वाणात् इन्द्रियाणि दशा भवन्।
ज्ञानशक्तिः क्रियाशक्तिर्बुद्धिः प्राणश्च तेजसौ।
ज्ञानशक्ति क्रियाशक्तिर्बुद्धि प्राणश्च तेजसौ।
श्रोत्रं त्वग्घ्राणदृग्जिह्वा वाग्दोर्मेढाङ्घ्रिपायवः।
श्रोत्रं त्वग्घ्राणदृग्जिह्वा वाग्दोर्मेधाङ्घ्रिपायव। तेजसा तु विकुर्वाणात् इन्द्रियाणि दशा भवन्।
तेजसा तु विकुर्वाणात् इंद्रियाणि दशा भवन्।
ज्ञानशक्ति क्रियाशक्तिर्बुद्धि प्राणश्च तेजसौ।
ज्ञानशक्तिः क्रियाशक्तिर्बुद्धिः प्राणश्च तेजसौ।
श्रोत्रं त्वग्घ्राणदृग्जिह्वा वाग्दोर्मेधाङ्घ्रिपायव।
श्रोत्रं त्वग्घ्राणदृग्जिह्वा वाग्दोर्मेढाङ्घ्रिपायवः। एक बार और आप बोलिए।
तेजसा तु विकुर्वाणाद् इन्द्रियाणि दशा भवन्।
तेजसा तु विकुर्वाणात् इंद्रियाणि दशा भवन्।
ज्ञानशक्तिः क्रियाशक्तिर्बुद्धिः प्राणश्च तेजसौ।
ज्ञानशक्तिः क्रियाशक्तिर्बुद्धिः प्राणश्च तेजसौ।
श्रोत्रं त्वघ्राणदृग्जिह्वा वाग्दोर्मेढ्राङ्घ्रिपायवः।
श्रोत्रत्वघ्राणदृग्जिह्वा वाग्दोर्मेढाङ्घ्रिपायव। Ratnesh Prabhu, welcome. Finally you have come. Hare Krishna. So this is very important. हमारे रत्नेश प्रभु बीस बता रहे थे, बीस बार भागवत पढ़ लिए हम, लेकिन समझ में नहीं आ रहा था। और कह रहे हैं ये मतलब पढ़ चुके थे, और कह रहे थे ये दूसरा स्कंद तो बहुत भारी लगता है, तो बहुत कठिन लगता है। तो मैंने समझाया नहीं, बहुत इंटरेस्टिंग है, अगर उसको साइंटिफिकली समझें तो साइंटिफिक ब्रेन वालों को तो बहुत अच्छा लगेगा, जिनको थोड़ा साइंस अच्छा लगता है, विज्ञान है। अब आप देखिएगा, छोटा सा श्लोक है लेकिन बहुत सारी बातें इसमें हैं।
आज रजोगुण के कारण में तमोगुण का प्रवेश कैसे हो रहा है? क्लास शुरू हुई नहीं कि बस <laughs> ऊँगना शुरू कर दिया। कोई बात नहीं, ठीक, कोई बात नहीं। दोपहर में तो रजोगुण खूब भरा हुआ था, झगड़ा हो रहा था, ठीक है, तलवार निकालने में बहुत आगे, वहां तो ऊँग ऊँग करके नहीं, झगड़ने में तो ऊँग ऊँग नहीं, ऊँगते नहीं है, कोई बात नहीं। रजोगुण में और अधिक विकार होने से <laughs> रजोगुण अपने रजोगुण अपने आप में विकार है। <laughs> एनीवेज, रजोगुण में और अधिक विकार होने से बुद्ध, आने से बुद्धि तथा प्राण के ही साथ श्रवण, त्वचा, नाक, आंख, जीभ, मुख, हाथ, जननेंद्रिय, पांव तथा मल विसर्जन की इंद्रियां सभी उत्पन्न होती हैं। ध्यान देना होगा कि सात्विक अहंकार से इंद्रियों के नियामक देवता उत्पन्न होते थे और वो ज्ञानेंद्रिय कर्मेंद्रियों को नियमित करने वाले थे और मन को सीमित करने वाले थे चंद्रमा। तथा उसके बाद तथा देखिए जो चीज ग्रीन में दी जा रही है वो श्लोक में नहीं मिलेगी, लेकिन अन्वय को पूरा करने के लिए उसको सप्लाई करना पड़ेगा। तथा मतलब उसके बाद, अब आप यह नहीं क्या कहेंगे, अब ये कहा तथा ने सप्लाई कर दिया, लेकिन ये कहना कि ये एक के बाद एक होता है, हम्म, make sense to me, make नहीं, मेक सेंस टू मी। भाई पंच महाभूत, आप ऐसे समझ लीजिए कि किसी गृहस्थी जम रही है तो कैसे जमाएगा? <laughs> भाई पहले वस्तु आएंगी तो पहले अब आता ना आकाश, फिर मैंने बताया था भाई कुछ <laughs> कुछ, अ, सांस लेने के लिए चाहिए तो वायु, अरे कुछ देखने के लिए चाहिए तो रूप, अग्नि, ऐसे करके तत्वों का निर्म-, निर्माण हुआ। तो अब देवता पहले आएंगे, उसके बाद तो इंद्रियों की सृष्टि होगी, इंद्रियां आ गई और देवता नियामक हुआ ही नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। तो ऐसे मैं समझ रहा हूं कि भाई पहले आ-, पंच महाभूतों की सृष्टि हो गई, तन्मात्राओं की सृष्टि हो गई तामसिक अहंकार से, उसके बाद सात्विक अहंकार से देवताओं की सृष्टि हो गई जो कंट्रोलर हैं, और उसके बाद जैसे बोल रहे हैं कि राजसिक अहंकार से इंद्रियों की और बुद्धि की सृष्टि हो गई, प्राण की सृष्टि हो गई। ज्ञान शक्ति बुद्धि, ज्ञान शक्ति का मतलब है बुद्धि। श्लोक को ऐसे देखिए, इसीलिए यहाँ पे मैंने अर्थ अर्थात नहीं लिखा है, ज्ञान शक्ति का अर्थ लिया गया है बुद्धि। समझ में आ रहा है? और ये ज्ञान शक्ति वो ज्ञान शक्ति नहीं जो आत्मा की ज्ञान शक्ति है। एक भक्त को कंफ्यूजन हो गया था, आत्मा की ज्ञान शक्ति का अर्थ क्या होता है? मैं हूं और मैंने, मैं अन्यों से अलग हूं, वो आत्मा की कॉन्स्टिट्यूशन मतलब गुण है, वो हमेशा रहता है। यहां जो ज्ञान शक्ति है वो बुद्धि को बोल रहा है, जो बुद्धि रजोगुण से उत्पन्न हुई है। हमारी ये जो ज्ञान शक्ति है कि मैं हूं, वह रजोगुण से उत्पन्न नहीं हुई है। सच्चिदानंद मानते हैं ना आत्मा को, सत मतलब शाश्वत, चिद मतलब ज्ञानमय और आनंद मतलब आनंदमय। तो ये जो चित शक्ति वो अलग है हमारी। मैं एक अवेयरनेस कि मैं हूं, यह रजोगुण से उत्पन्न नहीं हुई है, तो कभी आप लोग भ्रमित नहीं होंगे। यहाँ पे ज्ञान शक्ति मतलब बुद्धि, क्रिया शक्ति मतलब प्राण।
चमत एतौ, यह दोनों तेजसौ, तेजसौ शब्द द्विवचन में है, इसीलिए बुद्धि और प्राण के संग इसको लिंक करना पड़ेगा, जो तेजस अहंकार के कार्य हैं। बहुत ध्यान से सुनना होगा तो आप समझ पाएंगे इस बात को। श्लोक बहुत छोटा था इसीलिए मैंने एक ही श्लोक लिया, लेकिन बहुत ध्यान से सुनना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे दो शब्द आ रहे हैं, तेजसात और तेजसौ। तो तेजसात तो मतलब तेज, मतलब रजोगुण, तेजस यानी रजोगुण के विकार से, लेकिन तेजसौ शब्द द्विवचन में, मैंने यहीं अटक गया था कि ये द्विवचन में क्यों है। रामः रामौ रामान, ऐसे होता है ना, सब भूल जाओ, ये भी पढ़े नहीं आठवीं में, हाँ द्विवचन नहीं जान रहे हैं, हिंदी में नहीं चलता है, अंग्रेजी में नहीं चलता, लेकिन संस्कृत में चलता है ये द्विवचन दो। तो ये बुद्धि और प्राण दो हैं कि नहीं? तेजसौ मतलब ये दोनों, ये दोनों बुद्धि और प्राण यानी ज्ञान शक्ति और क्रिया शक्ति, ये तेजस अहंकार के कार्य हैं। कार्य मतलब इफेक्ट यानी प्रोडक्ट है। दो तेजस नहीं है, दो तेजस नहीं है, काहे नहीं पढ़े संस्कृत? अरे भाई दो तेजस नहीं है, तेजसौ ये द्विवचन में है, ये इनको इनसे लिंक कीजिए, इन दो शब्द, दो वस्तुओं से, बुद्धि और प्राण से लिंक कीजिए। यहाँ पे आचार्यों ने समझाया है कि तेजसौ मतलब क्यों कहने, शब्द का अर्थ है कि ये दोनों इनके कार्य हैं, ये दोनों यानी कि बुद्धि और प्राण ये तेजस के कारण है, इसलिए द्विवचन का प्रयोग कर रहे हैं। तो यानी कि ज्ञान शक्ति अर्थात, अर्थात जोड़ लीजिएगा अपने से, ज्ञान शक्ति बुद्धि यानी ज्ञान शक्ति अर्थात बुद्धि और क्रिया शक्ति अर्थात प्राण, ये एतौ, ये तेजसौ, ये है दोनों, इसीलिए एतौ समझाया जा रहा है, ये दोनों तेजस के कार्य हैं, यानी कि तेजस अहंकार के कार्य हैं। मुझे पता था कि ये समझने में कठिनाई आएगी, इसीलिए मैं खाली इतने अतः, अतः कहाँ था संस्कृत में, अतः इतना सप्लाई, इसलिए विकुर्वाणात् तु तेजसात, राजस अहंकार के रूपांतरण से, विकुर्वण का अर्थ आप समझ सकते हैं विक्रिया परिवर्तन से, श्रोत्रम त्वक घ्राण दृक जिह्वा वाग्दो, श्रोत्र मतलब सुनने की इंद्रियां, त्वक मतलब स्पर्श इंद्रिय, घ्राण मतलब सूंघने की इंद्रिय, दृक मतलब चक्षु इंद्रियां, जिह्वा मतलब रसनेन्द्रिय और वाक मतलब बोलने की इंद्रिय और दो मतलब ग्रहण करने की इंद्रिय अर्थात हाथ। आप देखेंगे कि ये अगर मैं फोन आपको देता हूं तो हाथ में तुरंत ग्रहण करने की शक्ति होती है, इसीलिए जब पुस्तक वितरण करते हैं <laughs> तो समझ में आया, भक्त लोग हमेशा बोलते हैं कि बात करती रहिए लेकिन ये गीता देखिए ऐसे तुरंत हाथ में पकड़ाइए, क्योंकि हाथ में एक पकड़ने करने पकड़ने की प्रवृत्ति होती है।
बहुत है, है बहुत सिंपल तो श्लोक है, बहुत मजेदार। आपने महसूस किया ये? ऐसा नहीं कि आप बात ही करते रहो, गीता का स्पर्श ही ना करा। आपको कोई ट्रिक बताई गई है? आप गीता दिखाइए उसको, गीता वो, वो बात आपसे उधर गीता नहीं देख रहा है, वो आपकी बात सुन रहा है, लेकिन हाथ में एक अपनी प्रवृत्ति होती है पकड़ने की। <laughs> इसलिए दो मतलब इस पर बोलते हैं हमको दो, <laughs> लेकिन वो अर्थ नहीं। दो यहाँ पे लिखा है, दो नहीं है, दो उसका तो हलन, दो मतलब ग्रहण करने की इंद्रिय अर्थात हाथ। इसको मैं देखा तो ग्रहण करने की इंद्रिय मतलब खाना तो नहीं था कि मुख से भी तो ग्रहण करते कि ना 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 ना, वह तो फिर ज्ञानेंद्रिय हो जाएगा। तो दो यहाँ पे ग्रहण करने की इंद्रिय अर्थात हाथ को बोला जा रहा है। और मेढ्र मतलब जनेन्द्रिय, अंग्री मतलब पांव तथा पायव, पायव मतलब मल विसर्जन, मल विसर्जन इंद्रिय इति, इस प्रकार दस इंद्रियाणि अभवन, दस इंद्रियां उत्पन्न होती हैं। देखिए ये अतः का लिंग समझ लीजिए, क्योंकि क्रिया ज्ञान शक्ति के यानी बुद्धि के इर्द गिर्द सारी ज्ञानेंद्रियां हैं और स, प्राण शक्ति, प्राण शक्ति पहले बता चुका है, प्राण शक्ति के चारों ओर, क्षमा कीजिए, क्रिया शक्ति इसका मतलब है प्राण, उसके चारों ओर कर्मेंद्रियां हैं। इसलिए क्योंकि यह दोनों, फिर से देखिएगा, ज्ञान शक्ति और क्रिया शक्ति ये दोनों तेजस के कार्य हैं, इसलिए समझना होगा कि इंद्रियां भी तेजस के कार्य हैं। Does that make sense? फिर से रिपीट कर रहा हूं, ज्ञान शक्ति अर्थात बुद्धि और क्रिया शक्ति अर्थात प्राण, ये दोनों क्योंकि तेजस के कार्य हैं, इसलिए यह उसके द्वारा समझना होगा कि इंद्रियां भी तेजस के कार्य हैं। अब यहां मैं टीका अनुवाद नहीं कर पाया, हम नाम नहीं लेना चाह रहे हैं, हमारे अनुवादक को हमने रिक्वेस्ट किया था लेकिन शायद वो रजोगुण तमोगुण में फंसे हुए थे तो नहीं भेज पाए हमको। लेकिन एक बहुत विनोदपूर्ण टीका करी है कि कहीं देखिए, सत्वात संजायते ज्ञानम, है ना, सतोगुण से ज्ञान की उत्पत्ति उत्पत्ति होती, तो यानी ज्ञान शक्ति बुद्धि तो सतोगुण में होनी चाहिए। और उसके बाद कह रहे हैं कि जो इंद्रियां हैं, ये कर्मेंद्रियां आदि तो स्थूल है, तो ये तो तामसिक होने चाहिए। <laughs> लेकिन उसको यहाँ पे क्लियर कर रहे हैं, बाल प्रबोधिनी में क्लियर किया गया कि ये नहीं नहीं ऐसा नहीं समझिए, बुद्धि और प्राण दोनों ये तेजस राजसिक अहंकार के कार्य हैं और इस कारण से समझना कि बाकी इंद्रियां भी राजसिक अहंकार के ही कार्य हैं। इसीलिए आप देखिए कि बार बार भगवान गीता में बोलते हैं इंद्रियां लगातार विचरण करती रहती हैं भोगों के लिए। काम रजोगुण, तो ठीक है, कुछ समझ में आ रहा है आप लोगों को। ध्यान ये जरूर देना है कि यद्यपि बोला गया है ज्ञान शक्ति और क्रिया शक्ति, ज्ञान शक्ति कंट्रोल करती यानी बुद्धि कंट्रोल करती है ज्ञानेंद्रियों को और क्रिया शक्ति कंट्रोल करती है कर्म इंद्रियों को, लेकिन जो इंद्रियों का क्रम दिया गया है श्लोक में वह है एकदम क्रम से नहीं बोला गया। जरा पकड़िए आप, श्रोत्र, श्रोत्र क्या है? ज्ञानेंद्रिय, ठीक है। त्वग क्या है? ज्ञानेंद्रिय। घ्राण क्या है? ज्ञानेंद्रिय। दृग घ्राणेन्द्रिय। जिह्वा, जिह्वा नहीं, जिह्वा है ज्ञानेंद्रिय। लेट चेक, लेट हम चेक कर लेते हैं। वाक वाणी कर्मेंद्रिय, दोर हाथ कर्मेंद्रिय, जनेन्द्रिय। तो ये तो एक तो हमें तो क्रम दिख रहा है, पता नहीं फिर से क्या बोल रहे हैं। मेड मतलब जनेन्द्रिय, वह भी कर्मेंद्रिय, अंग्री मतलब पाँव और पाय मतलब, तो ये तो सब सीक्वेंस पे दिख रहा है, तो क्यों ऐसा कह रहे हैं हमको नहीं समझ में आ रहा है। ठीक है, आगे पढ़ लेते हैं। ज्ञान शक्ति, क्रिया शक्ति, बुद्धि प्राणश्च तेज, बुद्धि प्राणश्च तेजसो। एनीवेज आगे पढ़ते हैं। श्रीधरी, चूंकि ज्ञान शक्ति बुद्धि तथा क्रिया शक्ति प्राण ये दोनों भी राजस अहंकार जन्य हैं, अतएव इंद्रियां भी ज्ञान विशिष्ट और क्रिया विशिष्ट हैं। इसका अर्थ समझ लेना पड़ेगा कि जो ज्ञानेंद्रियां हैं, वह लिखा हुआ है ज्ञानेंद्रियां ज्ञान विशिष्ट हैं और कर्मेंद्रियां क्रिया विशिष्ट हैं, अर्थात ज्ञानेंद्रियां बुद्धि के द्वारा कंट्रोल हैं और कर्मेंद्रियां प्राण के द्वारा कंट्रोल हैं। इसीलिए जब प्राण डिस्टर्ब हो जाता है तो व्यक्ति ठीक से कार्य नहीं कर पाता है, हाथ पांवों से जब भी कोई कार्य नहीं कर पाता है। और ये सब तेजस अहंकार से उत्पन्न है। इन सबको, सबों को श्रोत्र त्वग इत्यादि पद से कहा गया। ये बहुत स्पष्ट है। ये समझ में आ रही है सब लाइनें, मतलब नीचे के श्रोत, यहाँ पे श्लोक आप देख सकते हैं लिखा हुआ है श्रोत्रम त्वग घ्राण दृग जिह्वा, तो इन इंद्रियों का नाम रखा जा रहा है। ये सब इंद्रियों की सृष्टि हुई। बहुत ईजी है बात तो समझने में। मूल में इंद्रियों का क्रम विवक्षित नहीं, हमको ये समझ में नहीं आ रहा है, इसको आगे बढ़ना, किसी के पास रिसर्च का टॉपिक है तो वो पढ़ सकता है। सारा दर्शनी, राजसिक अहंकार के रूपांतरण द्वारा इंद्रियाणि दशाभवन अर्थात दस इंद्रियों का उदय होता है। पन, पंच इंद्रियों की ज्ञान शक्ति बुद्धि है एवं पंच कर्मेंद्रियों की क्रिया शक्ति प्राण है। स्पष्ट है। तेजसौ अर्थात बुद्धि एवं प्राण राजसिक, उसको बंद कर दीजिए भी।
कहाँ था मैं? ऐसे विषय कठिन हो जाता है, फिर डिस्टर्ब नहीं किएगा अभी। कुछ सतोगुण लेकर के आइए, यद्यपि हम राज रजोगुण की बात करें। तेजसौ अर्थात बुद्धि एवं प्राण राजसिक अहंकार के कारण, ये समझा रहा था, समझ में आ रहा था? तेजसौ शब्द द्विवचन में है तो दिखा रहा है कि बुद्धि एवं प्राण राजसिक अहंकार के कार्य हैं। यहां तक भी क्लियर हो गया। अतः पांच श्रोत्र आदि ज्ञानेंद्रियां बुद्धि विशेष हैं। तो यानी कि जो पांच श्रोत्र यानी कि सुनना, आंख से देखना, नाक से सूंघना, चखना और स्पर्श, ये सब बुद्धि के द्वारा कंट्रोल्ड हैं। एवं पांच वाक आदि कर्मेंद्रियां प्राण विशेष हैं, यह समझना होगा। मतलब वाणी, दोनों हाथ, पांव, जननेंद्रिय और मल द्वार, ये पांच जो हैं ये प्राण के द्वारा संचालित है। ऐसे समझ भाई विशेष का अर्थ मैं यही समझ रहा हूं, और मुझे कोई इसका विशेष अर्थ नहीं समझ में आ रहा है। <laughs> इसके द्वारा होता है। यह समझा जाना चाहिए कि तामसिक अहंकार की कार्य वायु प्राण के रूप में राजसिक अहंकार की भी कार्य है। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है। तामसिक अहंकार के रूप में क्या था, जरा साथ याद कीजिएगा। ये देखिए अगर यहाँ पे दिख रहा हो तो सबसे पहले ध्वनि, ध्वनि से आकाश, आकाश से स्पर्श, स्पर्श से वायु, और वायु का ही एक फंक्शन, एक रूपांतर प्राण है कि नहीं? तो उसी तरह से वो कह रहे हैं कि प्राण को दोनों का मतलब प्रोडक्ट मानना चाहिए, तमोगुण तामसिक अहंकार का भी और राजसिक अहंकार का भी। लेकिन देखिए एक बात समझना होगा, अब ऐसा नहीं समझ, कोई भी वस्तु जगत में अमिश्रित नहीं है, उसमें सात्विक अहंकार भी, सात सतोगुण भी होता है, रजोगुण भी होता है, तमोगुण होता है, प्राधान्यता जिसकी होती है उसके अनुसार उसको बोला जाता है। ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है। ठीक है, यह समझा जाना चाहिए कि तामसिक अहंकार की कार्य या कार्य, कार्य मतलब इफेक्ट, वायु प्राण के रूप में राजसिक अहंकार की भी कार्य है, मिला जुला करके है। दो अर्थात हस्त, मेढ अर्थात उपस्थ, उपस्थ मतलब जननेंद्रिय, पायु अर्थात गुदा। यह विवरण उचित क्रमानुसार नहीं है, हमको नहीं समझ में आ रहा है। <laughs> क्यों नहीं, हमको तो हम बिल्कुल बेवकूफ हैं, हम स्वीकार करें, हमको नहीं समझ में आ रहा है। तो हम तो क्रम लग रहा था, क्रम रिसर्च का विषय कोई है भाई, रिसर्च स्कॉलर नहीं है, ध्यान नहीं दिया उसने। कम से कम सोचने लगेंगे आज, है कि नहीं कि क्या क्रम तो दिख रहा है तो क्रम क्यों नहीं दिख रहा है, कुछ तो गलत तो नहीं बोल रहे हम लोग समझ नहीं पा रहे हैं। Anyways we will discuss it, no problem.
Maybe
Maybe professor maybe, अच्छा दिखाइए प्रोफेसर मे बी <laughs> मे बी श्रोत्र मतलब सुनना है, तो क्या बोल रहे हैं?
श्रोत्र तक ये सीक्वेंस जरूरी नहीं है किसी सीक्वेंस में।
कि श्रोत्र बना फिर वो बना फिर।
अच्छा, ये हमारे एक प्रभु बोल रहे हैं कि ये जरूरी नहीं है कि इसी क्रम में इंद्रियां बनी हैं। हम्म, ये बात समझ में आ सकती है, तो ठीक लग रहा है, ठीक लग रहा है, ये बात ठीक लग रही है कि जरूरी नहीं है कि इंद्रियां इसी क्रम में बनी हो कि पहले आंख बनी फिर ये एक साथ भी बन सकते हैं। हमको मतलब अब रिसर्च का टॉपिक तो रिसर्च टॉपिक रहेगा ना, ऐसा नहीं है कि आप ही के संग हो रहा है, हमारे सबको सारी बात समझ में नहीं आती है। <laughs> और इतना सोचने का विषय दिया जा रहा है, इसका मतलब कुछ ध्यान किया ना भागवत में, नहीं तो पढ़ कर निकल गए होते, कुछ तो भा-, समझावट बनी रही है, आगे देख लेते हैं। एक बात इन श्लोकों से समझ लेना चाहिए, और शायद आप लोग इसको अनुभव भी कर रहे होंगे कि देहात्म बुद्धि पे खूब मिसाइल दागी जा रही है इसके ऊपर। इन श्लोकों का विचार करने से देहात्म बुद्धि पे बहुत बड़ा आघात पहुंचता है, और बहुत अच्छा है कि मैं ये देह हूं, अपने को, अपने शरीर को इस प्रकार से डाइसेक्ट करते हैं इंद्रियों के रूप में, <laughs> कर्म इंद्रिय, ज्ञान इंद्रिय, प्राण। हम्म, मेक सेंस। सोचते है ना, सामान्यतः हम नहीं सोचते ना, मैं सोचता हूँ ये वो हैं, ये ये हैं, मैं, मैं वो हूँ। Is it not? It helps, it helps a lot. इस देह, देहात्म बुद्धि से बाहर निकलने में सहायता नहीं कर रहा है। तात्पर्य एक आपको मैं थोड़ी विनोद की बात बताऊंगा। अ, तीसरे स्कंद में बताया गया बुद्धि का एक फंक्शन है स्लीप, और आप ये प्रैक्टिकल देखते हैं कि नींद अगर पूरी ना हो तो ना तो गीता समझ में आती है ना बोली जाती है। आज हमारी बहुत डिस्टर्ब था कुछ, तो पता नहीं मुझे लगा आज तो गीता में हमको कम्युनिस्ट भी याद नहीं आ रहा था, पता नहीं क्या हो रहा था। आप लोग शायद नोटिस कर रहे होंगे आज क्लास का फ्लो नहीं बन रहा था ठीक प्रकार से, एटलीस्ट मैं महसूस कर रहा था। ये आपने महसूस किया कि जब मैं आपको सच्ची घटना बता रहा हूँ, हमको एग्जाम एग्जाम से डर नहीं लगता था कभी भी। हमारे एक मित्र थे, मित्र मतलब मैं सीनियर थे, तो उनको बड़ी चिंता थी, तो पूरी रात जगे, जैसे इंग्लिश में कहते हैं नाइट आउट। अब बुद्धि काम करना बंद, ये बहुत बड़ा सूत्र है। और उसके बाद फेल हो गए वो। और हमको याद है, हम सर बोले, हमने कहा सर आप फाइनल ईयर है सर, सर कल दो पेपर है। वो सर तो मानते नहीं सर, नहीं नहीं you have to come for kirtan. चलो भाई कीर्तन पहुंच गए। हमने कहा अब क्या बचा, <laughs> तो कुछ नहीं बचा, खत्म। हमने कंबल ओढ़ो सो जाओ। और एक में ए लगा, एक में बी लग गया। इसीलिए एक व्यक्ति हमारे टीचर बताया करते थे, जो थोड़ा सा मटेरियल बात बोल रहा हूँ, लेकिन कि एग्जाम वाले दिन नहीं पढ़ना, कितना अमेजिंग है ना, एग्जाम वाले दिन नहीं पढ़ना, पूरा साल जो पढ़े हो बस अब तुम एग्जाम वाले दिन ही पियोगे सारा कुछ। ऐसा पता नहीं अब कितना सत्य है। वैसे ये मैंने देखा है कि अब आपने पूरा पढ़ा हुआ है, अब आराम से घूमो फिरो मस्ती करो, मस्ती मतलब क्लास भागवत वगैरह सुनो जो भी है, हाँ, हमारी मस्ती मतलब, और सो जाइए। सो करके अच्छे से आप जब करेंगे, <laughs> सॉरी, पेपर देंगे तो फिर ठीक हो जाएगा। लेकिन यही हमारी साधना पे भी घटित होगा। आप में से कितने लोगों का ऐसा अनुभव है कि अब हम ज़्यादा हीरो बने और बहुत रात तक जगह हम फिर भी तीन बजे उठ जाएंगे, और हाँ उठ जाए, उठ जाएंगे, उसके बाद ये जब की अग्नि कब समाप्त होगी, <clears throat> ये मेरी एग्जिस्टेंस को जला रही है। देखा है कि नहीं? This is where, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट अब इस श्लोक से सीख रहे हैं कि नींद पूरी हो जाए अगर आप हरिदास ठाकुर जी नहीं है तो, तो वो तो अब कई जन्मों के बाद क्या होगा, होगा नहीं होगा आगे देखा जाएगा। लेकिन हम लोगों के लिए अगर नींद डिस्टर्ब है तो बुद्धि भी डिस्टर्ब हो जाएगी, कुछ नहीं समझ आएगा। यहाँ पे क्या श्लोक में बोल रहे हैं। एक भक्त बोले थे, वो प्राय सोते ही थे क्लास में आकर के, तो बोले प्रभु जी मैं पूरा संघर्ष कर रहा हूँ। हमने कहा आप क्लास समझने में संघर्ष कर रहे हैं या नींद से संघर्ष कर रहे हैं? और ये मैं, ये बात बहुत सिंपल लग रही होगी, लेकिन अभी हम एक भक्त को देख के ही बोल रहे हैं कि दिख गए हमको, उनको बोल रहा हूँ कि जल्दी सो जाओ, लेकिन वो सोने का कार्यक्रम केवल जप में ही पूरा करते हैं। और बोला Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna, अब उसको उससे क्या होगा, <laughs> उससे क्या होने वाला है? समय से सोइए ताकि नींद पर्याप्त हो जाए, और <laughs> है कि नहीं? How can you just take a baggage of Hare Krishna mantra? Make sense? Make sense? Load लेकर चल रहे हैं भैया, ऐसा जीवन जियो कि कम से कम सो सको। इसलिए अगर मान लीजिए हम ये जनरल बोल रहे हैं, ब्रह्मचारियों को नहीं बोल रहे हैं, लेकिन जनरल बोल रहे हैं कि अब अगर मान लीजिए आपको आधा घंटा और सोना तो सो लीजिए, लेकिन नींद पर्याप्त लेकर के जब करना शुरू कीजिए। हर व्यक्ति कंपेयर नहीं करे कोई व्यक्ति दो बजे उठ रहा है, एक बजे। हमारा एक बार उत्साह, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, अपना भी मजाक बना लेते हैं। एक दिन उत्साह, आज हम छह घंटा जप करेंगे बैठ करके, एक बजे उठ गए, नहीं दो बजे नहीं एक बजे उठ गए आज, और उसके बाद छह बजे ऐसा चक्कर <laughs> भाई हो गया, वही हमारा सारा बंटाधार हो गया। बिल्कुल बुद्धि, आपने देखा ऐसा होता है, झन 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 होता है ना, <laughs> तो नींद पूरी नहीं होती। तो भैया भी बहुत समय तक हरिदास ठाकुर जी की स्थिति अलग है, हम लोग उस स्तर पे नहीं है। युक्त आहार विहारस्थ युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो बहुत दुखः। टाइम से सोना चाहिए, टाइम से उठ जाना चाहिए, वो, वो ही कर लें, बहुत बड़ी बात।
कठिनाई मेरे संग ये है कि सारी पढ़ाई रात में हो पाती, फिर भी मैं प्रयास कर रहा हूँ और इसीलिए भक्तों से भी निवेदन करता हूँ कि कल एक भक्त बोले हमसे बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई, मैंने कहा डी एन डी। तो एक भक्त बोले इसका क्या मतलब होता है? मैंने कहा do not disturb, do not disturb. अरे भाई जल्दी से क्लास तैयार करके सो, हम हमको भी सोने का मौका दो भाई, हम, मैं भी साधक हूँ भाई, हम, हम हरिदास ठाकुर नहीं है, हम भी संघर्ष कर रहे हैं नाम जप में। तो समझने का प्रयास कीजिए, टाइम से सो जाएं ताकि अच्छे से नींद पूरी हो, आप सुबह उठकर नाम उच्चारण ठीक से कर सकें। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खाली बुद्धि पे बोल रहा हूँ। तात्पर्य, भौतिक जगत में जीवन न्यूनाधिक रूप में बुद्धि तथा प्राण शक्ति पर निर्भर करता है। इसका क्या मतलब है? बड़ी इंटरेस्टिंग है। जब बुद्धि नहीं चलेगी <laughs> तो कुछ करोगे क्या, ये बताओ। और बुद्धि चल रही है, सहस्त्रार एक्टिव है आपका, <laughs> लेकिन अब हाथ पांव नहीं चल रहे तो क्या होगा बताइए। <laughs> तो दोनों चीजें चाहिए ना करने के लिए। कठिन जीवन संघर्ष का सामना करने के लिए ज्ञानेंद्रियां बुद्धि की सहायता करती हैं और प्राण शक्ति की धारणा हाथ तथा पांव जैसी सक्रिय इंद्रियों के संचालन से होती है। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसका मतलब प्रभुपाद जी क्या कहना चाहते हैं। देखिए, जीवन संघर्ष क्या है, एक के बाद एक समस्या आती जा रही है। और अपने जीवन पे विचार कीजिए, सुबह उठते ही हम समस्याओं को समा, समाधान करने में लग जाते हैं। ब्रश कहाँ है? और मुंह साफ नहीं है, ठीक है, कुल्ला करता हूँ, क्या किया, उठे, हाँ उठ गया, अच्छा ठीक है, मुंह मुंह में सब लार भरी हुई है। <laughs> हम स्पष्ट बोल रहे हैं, सभी का हम बताओगे ना, इतने सुंदर तो नहीं दिखते होंगे सभी, आप सब दिख रहे हैं, इज़ it not? नहा धो करके प्यारे प्यारे ऐसे तो नहीं दिख रहे। तो सुबह उठने वाला फोटो आप <laughs> समझ ही सकते हैं क्या कोई लगाता है सेल्फी में अपने? नहीं लगाता है। हाँ, तो अब वो गंदा है तो आपकी बुद्धि ने सोचा अभी तुम्हारा मुंह गंदा, चलो, तो अब टांग चलना शुरू किया है कि नहीं। <laughs> उसके बाद हाथों ने पानी लिया, मुंह धुला। तो हम बिल्कुल ऑटो मोड पे कर रहे हैं, लेकिन आप जान रहे हैं कि एक प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। क्या मुंह में जो गंदी लार भरी थी वो निकल गई मुंह से। अच्छा, उसके बाद और फ्रेश होना है, फ्रेश होने का समझते ही हैं आप। <laughs> तो उसके बाद पानी पीना, कौन सा पानी पिएंगे, ठंडा पानी कि गर्म पानी? <laughs> समझ आ गया ये संघर्ष हुआ कि नहीं? बहुत लोग ये फ्रेश होना बहुत बड़ा संघर्ष है। <laughs> ठीक है, ये हो गया। फिर <laughs> गर्म पानी पिया, गर्म पानी पी के अब टहलूं कि बैठ के जप करूं या क्या करूं, ऐसा समझ रहे हैं आप? एक के <laughs> बाद एक संघर्ष देख रहे हैं। भूख लगी नहीं, क्या खाऊं, रोटी खाऊं, ये खाऊं, जस्ट कांस्टेंट कांस्टेंट। हम लोग आध्यात्मिक जीवन के बारे में सोच ही नहीं सकते, बल्कि यह देखिए कि हम लोग को कोई समस्या ना हो तो ये एक समस्या हो जाएगी। कांस्टेंट संघर्ष। कारण बता सकते हैं क्यों? क्योंकि हम लोग हैं आत्मा शाश्वत, और ये शरीर एकदम विपरीत विपरीत स्थिति वाला है, बिल्कुल विपरीत स्थिति वाला। जैसे मान लो हम लोग को पानी में डाल दिया जाए तो पानी में कितना संघर्ष होगा, पानी के जीव नहीं है। ना सतो विद्यते भावो न भावो विद्यते सतः, उभयोरपि दृष्टोस्तः त्वन्योस्तत्वदर्शी भी। आप समझ में आ रहा है प्राण का फायदा, खट से गीता आ जाती है। तो आप देख सकते हैं कि शरीर का जो धर्म है, छह धर्म आप देख रहे हैं, जन्म लेना, वृद्धि होना, तो कुछ समय के लिए होना, परिवर्तन होना, क्षय होना और बाय प्रोडक्ट्स करना, और क्षय होना, खत्म हो जाना। ये एक भी आत्मा में नहीं, बिल्कुल विपरीत स्थिति में डाला गया, इसलिए संघर्ष चल रहा है। और इस संघर्ष से निपटने के लिए व्यक्ति ज्ञान इंद्रियों और प्राण शक्ति के द्वारा हाथ मतलब कर्म इंद्रियों के सहारा लेता है। अतएव कुल मिलाकर यह जीवन संघर्ष रजोगुण का कार्यान्वयन होता है। अतएव बुद्धि तथा प्राण समेत सारी इंद्रियां प्रकृति के द्वितीय गुण रजोगुण के विविध उत्पाद तथा उपोत उप उत्पाद हैं। मतलब बुद्धि प्राण भी, ये भी रजोगुण, और जो दस इंद्रियां हैं, कर्मेंद्रिय ज्ञानेंद्रियां। अब ये हमको नहीं समझ में आ रही लाइन, इस पे भी रिसर्च का विषय बन जाएगा। किंतु यह रजोगुण वायु तत्व से उत्पन्न हुआ है, जैसा कि पहले कहा जा चुका है। ये मेरे को नहीं समझ में आ रहा है, बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है। हम लोग टीका में कुछ उल्टा पड़े हैं इसका, कि जो प्राण तत्व है ये रजोगुण से भी उत्पन्न हुआ है, और वायु ये प्राण तत्व यानी वायु तत्व तमो तामसिक अहंकार की सृष्टि है। तो प्रभुपाद ये क्यों बोल रहे हैं, इसको आप लोग विचार कीजिएगा, हमको नहीं समझ में आ रहा है ये बात। ठीक है, तो मैंने कहा था ना क्लास जल्दी हो जाएगी, रजोगुणी कार्य जल्दी जल्दी हो जाते हैं। <laughs> तो ये हो गया, ये हो गया है। अब इसके बाद जो कार्य सृष्टि है उसका हम लोग आगे वर्णन सुनेंगे। वो टॉपिक चेंज हो रहा है तो उसको हम लोग कल से सुनना शुरू करेंगे। कारण सृष्टि मतलब इंग्रेडिएंट सृष्टि के हो चुके हैं, अब उसके आगे और जो इफेक्ट्स होंगे उसको हम आगे देखना चाहेंगे। So I don't think any questions are there, हम लोग पारायण करके रुकते हैं। ठीक है, श्रीमद् भागवतम की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, हाँ बस एक ये रिवीजन भूल गया, जय नहीं, अभी अभी जय बोलेंगे, उसके बाद जय बोलेंगे। एक रिवीजन कर लेते हैं फट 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 फट। ये मन और दस इंद्रिय देवता किसकी सृष्टि है? सात्विक अहंकार के। और वो क्या है जरा देख लीजिएगा। कान, आंख, त्वचा, नाक, जीभ और हाथ, ये इंद्रियों के देवता हैं। दिग देवता, सूर्य, वायु, अश्विनी कुमार, वरुण, इंद्र आदि। उसके बाद पांच और भी थे कर्म इंद्रियों के, तो वह हैं सात्विक अहंकार के कार्य, इफेक्ट। देवता सात्विक अहंकार की सृष्टि हैं। कर्म इंद्रियों और ज्ञानेंद्रियों के देवता सात्विक अहंकार की सृष्टि हैं। सात्विक अहंकार की सृष्टि है मन और कर्म, कर्मेंद्रियों और ज्ञानेंद्रियों के देवता। क्लियर?
प्राण और प्राण बुद्धि और दस कर्म दस इंद्रिया अर्थात कर्मेंद्रियां और ज्ञानेंद्रियां किसके, किस अहंकार की सृष्टि है? फिल इन द ब्लैंक्स, राजसिक अहंकार की। और पंच पंच तन मात्रा अर्थात रूप रस गंध आदि और यानी शब्द, ध्वनि, स्पर्श, रूप, स्वाद और गंध और आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी यानी कि पंच तत्व, यह किसकी सृष्टि है? तामसिक अहंकार की। तो ये कारण सृष्टि है, ये सारा मटेरियल रेडी है, ठीक है। अब इसके आगे क्या होगा वो हम लोग, आप लोग बताओ, कल सुनना चाहते हैं या फिर परसों सुनना चाहते हैं? मेरे लिए पता कठिनाई ज़्यादा क्या है, मेरे लिए नया टॉपिक तैयार करना कठिन होता है और रेगुलर टॉपिक आसान होता है। बट एनीवेज सो विल हम लोग कार्य सृष्टि जो भी होगा, जो भी होगा कल भगवान जैसे प्रेरित करेंगे, कल हम लोग कार्य सृष्टि के बारे में आप बोलेंगे। श्रीमद् भागवतम की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।